हेलो दोस्तों, आप कैसे हैं? मुझे उम्मीद है आप अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों मैं फिर आपके लिए आज एक नया बाइट लेकर आया हूँ। आप इस बाइट को पहले इस्तेमाल कीजिए दोस्तों, बहुत ही कारगर है ये बाइट। मैं आपको बताने वाला हूँ ठंडी में, सर्दियों में आपका जैसे आप काल बाउस यानी ब्लैक रोहू का शिकार करने जा रहे हैं, ठीक है। तो ब्लैक रोहू चलता हुआ पानी जहाँ पे पत्थर रहता है, ब्रिज है, उसके पिलर के नीचे में रहता है, वो उधर पत्थर को वो काई जो होता है उसमें घास होता है, वो उसको चाट चाट के उसको खाता है, ठीक है। हमको वहाँ पे इस्तेमाल करना है, ठीक है। जो मैं बाइट बताऊंगा आपको, आप वहाँ पे इस्तेमाल करेंगे सर्दियों के दिनों में, ये बहुत ही कारगर है ये बाइट, ठीक है। तो आप इससे शिकार कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये मैं बाइट, इसमें आपको स्नेक हेड आएगा तो वो भी लगेगा, आपका कैट फिश भी लगेगा, Pathan Fish भी लगेगा, बॉल माछ बोलते हैं उसको, वो भी लगेगा। ये सब मछलियाँ आपको लगेगा, ठीक है। तो आप इस बैट को 24 घंटे के लिए प्लास्टिक में बांध के हम उसको रख देंगे, जिसमें हवा ना घुसे, तो 24 घंटे में स्मेल आने लगेगा, ठीक है दोस्तों। तो इसके लिए मैं इसको स्मेल आने लगेगा तो फिर हम उसको निकालेंगे, फिर स्पॉट पे जाएंगे फिशिंग करने के लिए, तो फिर हम वहाँ फिशिंग करेंगे। तो चलिए मैं कैसे बनाना है बता बनाना है और हुक में कैसे लगाना है वो मैं आपको बना के दिखाता हूँ। तो दोस्तों चलिए मैं शुरू करता हूँ। आपको ये मछली ले लेना है, कोई भी मछली हो, छोटा स्नेक आता है इतना बड़ा बड़ा वो ले लेंगे, छोटा स्नेक है, या पोठिया मछली है वो ले लेंगे। सिंगल कांटे का ज़्यादा आप लेंगे बेहतर होगा, ठीक है। तो सिंगल कांटे का में क्या होता है ना, उसमें अंदर कांटा नहीं होता है, तो मछली वो उसे बहुत आसानी से खाता है, ठीक है दोस्तों। तो मैं इसको मैं ये ले लिया हूँ, मेरे पास ये कौवा मछली है, ये ले लिया, इसमें स्मेल ज़्यादा आता है। आपके पास जौन सा भी मछली हो, अब बचुआ मछली जो आंध्रा का आता है, बिकता है बड़ा वाला, वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसको छोटे छोटे पीस काट के प्लास्टिक में हम रख देंगे, आपको दिखाते हैं कैसे करना है, ठीक है। ये तो छोटा छोटा पीस काट लेंगे अपना हुक में लगाने के लायक, ठीक है। तो इसको हम ये जो चोटा है ना, पहले हम साफ़ कर लेंगे, ठीक है। ये साफ़ कर लेंगे, पहले हम कर लेंगे साफ़, इसको साफ़ करके रख देंगे, ठीक है। और इसको हम छोटा छोटा पीस कटिंग कर लेंगे, ठीक है। ऐसे छोटा छोटा पीस कटिंग करके हम इसको हम प्लास्टिक में रख देंगे। इसमें ना बहुत ही, इसमें ब्लैक रोहू बहुत लगता है, नदी में, रिवर में, कहीं भी रुका हुआ पानी, चलता हुआ पानी, हर जगह। तो आपका देखेंगे, जैसे हम इसको प्लास्टिक में रख देंगे, आपको हुक में लगा के दिखाता हूँ।
सिंगल हुक में देखिए, इसको आप लगा के फेंकेंगे जैसे रिवर में, नदी में। अब जैसे ये ज़्यादा गल गया, ठीक है, तो ये ज़्यादा अब जैसे स्मेल आने लगा, हुक में लगाने से टूट रहा है, तो हम क्या करेंगे, ये दो पीस ले लेंगे, ये दोनों को ऐसा फंसा के, ठीक है, इसको हम ये धागा ले लेंगे, ये सिलाई वाला धागा जो होता है ये हम ले लेंगे, पतला वाला। इसको ऐसा रख के इसको हम इसमें हुक में ऐसा लपेट देंगे, ठीक है, ताकि ये ना निकले हुक से बाहर, ठीक है दोस्तों। और ये बहुत ही कारगर है दोस्तों, ये चारा आप इस्तेमाल कीजिए, बहुत ही कारगर होने वाला है ये, ठीक है। देखिए इसमें क्या होगा, अब धागा भी नहीं दिखेगा और ये तैयार हो गया, ठीक है। ज़्यादा लंबा प्रोसेस नहीं है। और इसे इसको हम चलते हुए पानी में फेंकेंगे, रुका हुआ पानी में फेंकेंगे। जैसे ज़्यादा गल गया, स्मेल आ रहा है, ज़्यादा गल गया है, तो उसको हम ये दो पीस लेंगे और दोनों हुक की तरफ से चिपकाएंगे, अभी ऐसा चिपकाएंगे और ऐसा और धागे से बांध देंगे, जैसे मैं आपको बांध के दिखाया हूँ, ठीक है। ये सिलाई वाला धागा है, ये देखिए ये सिलाई वाला धागा है, ये ले लेंगे हम। ये सर्दियों के दिनों में बहुत ही कारगर है दोस्तों, बहुत ही बसारी मछली का, और ये जो ब्लैक रोहू है उसके लिए बहुत ही कारगर है। इसको आप सींगी बाम देख लेगा तो वो भी खा जाएगा। स्नेक हेड, Pathan फिश, इसमें सबसे ज़्यादा ब्लैक रोहू लगता है, ठीक है दोस्तों। और ये बंगला भाषा में बंगाली भाई लोग बोलते हैं इसको कालबॉस। कालबॉस भी जितने भी मेरे बंगाली भाई देख रहे हैं वो कालबॉस के लिए इस्तेमाल कीजिए, आपको बहुत लगने वाला है कालबॉस, ठीक है। तो शुक्रिया दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए। तब तक अपना ख्याल रखिए दोस्तों और अगले वीडियो का इंतज़ार कीजिए।